तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक धमाकेदार एडिटिंग लेकर आया हूं। तो आप यहां पे देख सकते हैं तो मेरा फ़ोटो किस प्रकार से है। तो मैं एडिट करने के बाद कुछ इस प्रकार का ही आपको ये कैसे एडिट किया जाता है तो इसी वीडियो पे बने रहिएगा, तभी आपको सब समझ में आएगा कि आप भी अपनी फ़ोटो इस प्रकार की बना सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में। मतलब आप समझ सकते हैं सिर्फ एक मिनट के अंदर ये जो आप फ़ोटो बना सकते हैं। तो ये कैसे बनेगा तो वीडियो पे बने रहिएगा, तभी आपको सब समझ में आएगा कि मैंने ये जो फ़ोटो है कैसे बनाया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। तो इस प्रकार की फ़ोटो बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको पिक्सार्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और एक एप्लीकेशन और डाउनलोड करना है जिसका नाम है फ़ोटो रूम। तो ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। तो फ़ोटो रूम एप्लीकेशन को आप जो ही ओपन करेंगे तो ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे जो है ट्रांसपेरेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको अपनी फ़ोटो यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो इस फ़ोटो का जो है हम बैकग्राउंड यहाँ पे इरेज करेंगे। तो इसका जो बैकग्राउंड है पीछे का वो हटा देंगे। अब आपको क्या करना है, लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐड ऐड बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। इंसर्ट बैकग्राउंड पे नहीं, आपको नीचे इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो मैं आपको एक बैकग्राउंड का लिंक दे दूंगा, आपको वहाँ वो आपको कहाँ से डाउनलोड करना है इसी वीडियो में बताऊंगा। तो मैंने ये जो बैकग्राउंड है ये लगा लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में पीछे का बैकग्राउंड यहाँ पे लग चुका है। तो अब यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से सेव टू गैलरी कर देंगे। सेव टू गैलरी करने के बाद अब आपको जो है पिक्सार्ट एप्लीकेशन पे जाना होगा। तो पिक्सार्ट एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए हम पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। तो आप जो ही ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। एडिट ए फ़ोटो पे क्लिक करिएगा। अब आपको जो फ़ोटो फ़ोटो रूम की सहायता से बनाए थे उसको हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे क्या करना है, अब नीचे ये जो है अपना जो है नीचे हम यहाँ पे अपने पैरों के पास वो जो है आपका लगाना है। तो उसको लगाने के लिए आप सबसे पहले सबसे पुरानी वाली फ़ोटो को ऐड करिएगा। सबसे पुरानी वाली फ़ोटो को ऐड करने के बाद इसको जूम कर दीजिएगा। जूम करने के बाद ऊपर इरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। इंसर्ट इन्वर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब हम नीचे से थोड़ा सा इस तरह अपने पैरों के पास ये जो ज़मीन है इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से अभी लगा लीजिएगा। लगाने के बाद फिर यहाँ से इसको हम राइट कर देंगे। फिर इसको भी हम राइट कर देंगे। राइट करने के बाद फिर ऐड फ़ोटो पे दोबारा क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पे जो है एक पीएनजी ऐड करेंगे। तो इन पीएनजी को कहाँ से डाउनलोड करना है अभी मैं वीडियो में बताता हूँ। तो सबसे पहले इस पीएनजी पे क्लिक कर कर ब्लेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। इसको स्क्रीन कर दीजिएगा। इसको जूम कर कर आप अपने फ़ोटो के हिसाब से कहीं भी इसको लगा सकते हैं। फिर इस पीएनजी को भी हम जूम करेंगे।
जूम करने के बाद ब्लेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसको भी हम स्क्रीन कर देंगे। फिर इसको भी आप कहीं भी लगा सकते हैं, तो मैं अपना यहीं पे लगा देता हूँ। लगाने के बाद फिर हम यहाँ से इसको राइट कर देंगे। राइट करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ एक मिनट के अंदर ये जो फ़ोटो एडिट हो चुका है। मैंने आपको बताया पहले किस प्रकार का फ़ोटो था, तो अब ये बैकग्राउंड आपको कैसे डाउनलोड करना है, तो इस सभी पीएनजी का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप क्लिक कर कर इस पीएनजी को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसी एडिटिंग सीखने के लिए आप मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि अगली वीडियो जो लाने वाला हूँ इससे भी तगड़ी फ़ोटो एडिटिंग लाने वाला हूँ। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जो अपलोड करूँ आपको इसी चैनल पर मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।